Good morning class 4. Class 4 for today your science topic is exercise and cooking food. So as you all know, आप लोग स्कूल में भी एक्सरसाइज करते हो, कराटे सीखते हो, गेम्स होते हैं आपके, तो कितना ज़रूरी है हमारी लाइफ में फिट रहना, एक्सरसाइज करना। क्यों करना? क्योंकि क्या होता है कि जब हम फूड लेते हैं अपने बॉडी के अंदर तो कुछ फूड जो होते हैं जो अनडाइजेस्टेड होते हैं, जो अच्छे नहीं होते हैं, उनको आप रिलीज करने के लिए क्या होता है, जो अनडाइजेस्टेड फूड होते हैं वो आपके बॉडी में वेट बढ़ाते हैं। So you over you get over weight, आप ओवर वेट हो जाते हो, ठीक है। उससे क्या होता है, आप फैट हो जाते हो, मोटे हो जाते हो। इससे क्या होता है, आप एक्टिव नहीं रह, रह जाते और, और ज्यादा आप में एनर्जी नहीं बचती, आप बहुत ज्यादा लेजी हो जाते हो। तो ये जो अनडाइजेस्टेड फूड है इसे रिलीज करने का क्या तरीका है, हम स्वेट के थ्रू इसे रिलीज कर सकते हैं, लेकिन स्वेट आएगा कहाँ से अगर आप कोई काम ही नहीं करोगे। तो सबसे बेस्ट तरीका है एक्सरसाइज। सबसे बेस्ट तरीका है एक्सरसाइज। अगर आप फिट हो, आपकी बॉडी फिट है, तो आप बहुत ज्यादा एनर्जेटिक और एक्टिव रहोगे अपनी लाइफ में, ठीक है। तो exercise keeps the body fit. This is the most important thing for our body to do because you need to be active the whole day. अब जैसे फॉर एग्जाम्पल आप 3 से 4 महीने से घर पे हो, you are not doing any kind of activity, physical activity. आप खेलते होगे, सब करते होगे, लेकिन जो लोग बिल्कुल भी कुछ नहीं करते हैं उनके लिए ये बेस्ट वे है अपनी बॉडी को फिट रखने का और अपने आप को एक्टिव रखने का, फिजिकली एक्टिव रखने का। तो exercise is the best way to keep your body fit. आप फिट रहोगे, आप एनर्जेटिक रहोगे, आप दिन भर लेजी नहीं रहोगे, पड़े नहीं रहोगे बेड पे। You will be active, energetic. It makes the muscle strong. जो मसल्स है हमारे बॉडी में उसको स्ट्रॉन्ग करता है। लैक ऑफ एक्सरसाइज, एक्सरसाइज नहीं करने से क्या होता है, हम लेजी होते हैं और ओवरवेट हो जाते हैं, मोटे हो जाते हैं बहुत ज्यादा। This is why exercise and playing games, आप जो खेल कूद करते हो, गेम्स खेलते हो, वो सब कितना जरूरी है स्कूल रूटीन में। इसीलिए गेम्स पीरियड होता है, योगा पीरियड होता है या फिर कराटे पीरियड होता है, इसीलिए होता है ताकि आप पढ़ाई के साथ साथ ब्रेन के एक्सरसाइज के साथ साथ फिजिकल एक्सरसाइज भी होती जाए आपकी। इसीलिए exercise is very important and playing games too. Okay, for you, for the students, for the kids.
कुकिंग फूड नाउ ऐसा अब अब आप सोचो कि आप कच्चा कच्चा खाना खा लो, कैसा लगेगा? अच्छा नहीं लगेगा। कुछ चीजें कच्ची कच्ची खाई जा सकती हैं, जैसे हो गए हमारा कुकुम्बर, टमेटो, है ना, ये सब कच्चा खाया जा सकता है। ये सैलेड्स हो गए, लेकिन सैलेड तो खा के नहीं रहोगे ना दिन भर। आपको क्या चाहिए? प्रॉपर मील चाहिए, क्योंकि आपको आपकी बॉडी में न्यूट्रिएंट्स चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि हमें एनर्जी चाहिए, एनर्जेटिक रहना है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? आपको खाना कुक करना पड़ेगा, बनाना पड़ेगा। ऑब्वियसली सब्जियां ऐसे तो कच्ची कच्ची नहीं खा सकते, उसे बना के खाई जाती है। उसमें टेस्ट कहाँ से आएगा जब तक आप उसे बनाओगे नहीं, उसमें स्पाइसेस नहीं डालोगे, नमक नहीं डालोगे, अच्छे से उसको बनाओगे नहीं, तब तक खाना टेस्ट भी अच्छा नहीं करेगा और आप खा भी नहीं पाओगे। तो कुक्ड कुकिंग फूड मतलब आ, खाने को बनाकर खाना। Fruits are generally eaten raw. Fruits तो आप रॉ खा सकते हो, उसको तो बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन वेजिटेबल्स को बनाना पड़ता है। कुछ वेजिटेबल्स आप रॉ खा सकते हो, रॉ मतलब कच्चा, कच्चा खा सकते हो, जो मैंने बताया सैलेड वाली चीज, कैरेट हो गया, कुकुम्बर हो गया। लेकिन कुछ वेजिटेबल्स, ब्रिंजल हो गया, बैगन को हम ऐसे कच्चा खा सकते हैं? नहीं खा सकते। कॉलीफ्लावर, पटेटो, कुछ कुछ बहुत सारी सब्जियां ऐसी होती है जो हमें कुक करके खानी पड़ती है। हम बहुत सारी डिशेस भी बना देते हैं इसी चीज से। अब जैसे हमने सपोज आलू, आलू को हम कैसे कैसे यूज कर सकते हैं, फ्रेंच फ्राई बना सकते हैं, पकोड़े बना सकते हैं, हम उसे डोसा, डोसा में भी आलू का मिक्स लगता है तो वो भी बना सकते हैं। कितनी सारी चीजें ऐसे जैसे हम, जिससे हम बना सकते हैं। राइस को सिर्फ राइस की तरह ही नहीं, हम सिर्फ चावल खा लेते हैं, चावल दाल, सिर्फ चावल दाल क्यों खाना, राइस को आप ग्राइंड करके प्रॉपर उसको ग्राइंड करके उसको इसे उसका उसका पाउडर बना के उसको आप इडली और डोसा बना भी सकते हो। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो हम सिर्फ कुक करके ही खा सकते हैं, बिना कुक किए उसको रॉ नहीं खाया जा सकता। तो जैसे मैंने बोला कि we add salt and spices to introduce taste in the food, तो हम उसमें सॉल्ट और स्पाइसेस, स्पाइसेस मतलब मसाले डालकर उसमें टेस्ट इंक्रीज करते हैं। फूड इज कुक्ड, क्यों कुक होता है अब ये बता रहे हैं। Food is cook to make it soft, पहले तो उसको सॉफ्ट बना देता है, सॉफ्ट मतलब नरम, जिससे हम उसे निगल सके, खा सकें। च्यूएबल मतलब चबाने लायक बना देता है। टेस्टी, टेस्टी तो बनता ही है, मम्मी जो खाना बनाती है it's the best thing in the whole world, your mother makes the best food, okay. And easy to digest, as मैंने बताया कि डाइजेशन में कितनी प्रॉब्लम होती है, इसलिए बैलेंस डाइट होना चाहिए, न्यूट्रिएंट्स प्रॉपर होने चाहिए, तो कुक्ड फूड भी होना चाहिए जिससे आप डाइजेशन प्रॉपर रखें और डाइजेस्ट कर पाए।
कच्चा कच्चा खाओगे ना तो कुछ भी पेट में नहीं जाएगा, सब कुछ निकल जाएगा, एक्सक्रीट हो जाएगा। लेकिन अगर कुक्ड फूड और टेस्टी फूड खाओगे तो वो बहुत जल्दी डाइजेस्ट भी हो जाए। ठीक है, for today your class is done. Please please study at home, क्योंकि एग्जाम आने वाले हैं और जो जो पढ़ाया है सब कुछ लर्न करो, प्रॉपर पढ़ो, वर्कशीट्स देखो, कंप्लीट करो और वीडियो देखो, प्लीज देखो। This is only, we are making these videos only for you to make you understand better. So for today your class is done. Thank you class.